मुसलमान को बदनाम करने की पूरी साजिश रची गई। दोस्तों, जिस जगह पर ट्रेन हादसा हुआ वहां पर एक मस्जिद दिखाई गई और दिन शुक्रवार का बताया गया। कहा गया कि बगल में मस्जिद है, नमाज पढ़ने वालों ने साजिश रच दी। सोचिए दोस्तों, जब पता लगाया गया तब ये पता चला कि जिसे मस्जिद कहा जा रहा है, अरे वो तो भगवान।
वीडियो का टाइटल देखकर प्री जज करके कोई अजम्पशन मत करिएगा। हमारे देश की धाकड़ जर्नलिस्ट हैं Pragya Mishra जी, वो एक एक्सट्रीम एनालिसिस के साथ उड़ीसा ट्रेन ट्रेजेडी का जिम्मेदार कौन है ये हमको बताती दिखाई दे रही हैं। टाइटल में लिखा है कि एक मुसलमान जिम्मेदार हो गया, पर ये उनका सरकैज़म है, इतना हम भी जानते हैं, वो एक सच्ची पत्रकार हैं। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से, और दिल रोता है जब हम ये खबर सुनते हैं कि 275 people are dead in this train tragedy. आप सोचें हमारे आपके जैसे भारत के नागरिक जो बस उस रेलगाड़ी के अंदर सफ़र कर रहे थे कहीं पहुंचने के लिए, अपने सपने पूरे करने के लिए, अपने रिश्तेदार से मिलने के लिए, घर वालों के पास पहुंचने के लिए, बिना किसी कसूर के मारे गए। और 400 लोग आज तक भी हॉस्पिटल्स में एडमिट हैं। अब भारत के एक आम इंसान होने के नाते हो सकता है हम कभी ट्रेन में ट्रैवल करें और हमारे साथ भी ऐसा कोई हादसा अल्लाह सुब्हान व तआला ना करे कि कभी भी हो, पर अब क्योंकि भारत के नेता घूसखोरी कर रहे हैं और जो पैसा उनको मिलता है जनता की सेवा करने के लिए, जनता ही टैक्स पे करके उन तक पहुंचाती है, वो उससे अपने घर को भर रहे हैं और आम इंसान की जान ले रहे हैं एक मर्डरर की तरह। तभी तो इतने नीच हो गए हैं ये लोग कि इतना बड़ा हादसा हुआ और इसको भी इन्होंने हिंदू मुस्लिम डिबेट के अंदर तब्दील करके रख दिया।
ध्यान दीजिएगा दोस्तों, रेल हादसे के लिए ना तो रेल मंत्री जिम्मेदार है, ना ही प्रधानमंत्री जिम्मेदार है, बल्कि एक मस्जिद जिम्मेदार है और एक मुसलमान स्टेशन मास्टर जिम्मेदार है।
देखिए,
गोदी मीडिया इस हद तक तो गिर नहीं सकता था, इसीलिए सिग्नल सिस्टम में कुछ छेड़छाड़ कोई जिम्मेदार बता रहा है।
नौज़िबिल्ला
कुछ समय बाद यह भी बता दिया जाएगा कि सिग्नल सिस्टम को या तो पाकिस्तान से छेड़ा गया या फिर बांग्लादेश से।
लापरवाही देखिए और दहशत कर दी,
किसी और नजदीकी देश में अगर मुसलमान रहते तो शायद उनका नाम भी सूची में होता। दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको ध्यान से देखना है। आज आपको पता चलेगा कि किस तरह से रेल हादसों को सरकारें आतंकी साजिश बता करके अपनी जिम्मेदारी से बच निकलती हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि सरकार ने जिन जिन रेल हादसों की जांच एनआईए को सौंपी, आखिर उसका क्या हुआ।
शर्मनाक।
तो दोस्तों, फिर से वही निवेदन है कि अगर आप ये वीडियो नहीं देख सकते फिलहाल के लिए तो कृपया समय हो तभी देखिएगा। बढ़ाकर वीडियो देखने से आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। अगर आप कुछ समझ नहीं पाएंगे तो मेरी रिसर्च, मेरी सारी मेहनत सब बेकार चली जाएगी। तो आपको वीडियो पूरा देखना है और सेव करके रखना है, अभी समय नहीं है तो आगे देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। देश में जो अच्छा होता है वो सब नरेंद्र मोदी जी करते हैं और जो बुरा होता है वो या तो मुसलमान करते हैं या फिर पड़ोसी देश के दुश्मन आकर कर जाते हैं। दोस्तों, अब अब तक आपको ये बात तो बहुत अच्छे से मालूम हो गई होगी कि ट्रेन हादसे के लिए इस देश में नेतृत्व स्तर पर दो ही लोग जिम्मेदार हैं। एक है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और दूसरे हैं रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव। इस बात को मैं शुरू से ही बिल्कुल साफ कर देना चाहती हूँ। कायदे से अश्विनी वैष्णव की जिम्मेदारी तय की जानी चाहिए, लेकिन अश्विनी वैष्णव की जिम्मेदारी किस मुंह से तय की जाएगी? क्योंकि सारी हरी झंडी वंडी तो मोदी जी ने ही दिखाई है, अघोषित रेल मंत्री तो मोदी जी ही रहे हैं। अश्विनी वैष्णव तो बेचारे संसद में रेल बजट पढ़ने के लिए ही रखे गए थे। संसद में अगर टेलीप्रॉम्प्टर होता तो शायद रेल मंत्री की जरूरत भी नहीं होती। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि रेल हादसे के लिए ना तो रेल मंत्री जिम्मेदार है, ना ही प्रधानमंत्री जिम्मेदार है, बल्कि एक मस्जिद जिम्मेदार है, शुक्रवार का दिन जिम्मेदार है और एक मुसलमान स्टेशन मास्टर जिम्मेदार है।
God, this is
ये मेरे इस तरफ देखिए, ये वो मस्जिद है और मेरे इस तरफ ये मुसलमान स्टेशन मास्टर है। बीजेपी की टूल किट में इस स्टेशन मास्टर का नाम मोहम्मद शरीफ अहमद रखा गया। इनकी फोटो देखिए, इनका नाम विवेक पांडे है। ये अपने आप को राष्ट्रवादी हिंदू महासभा के चीफ कहते हैं। मोदी और योगी दोनों लोगों के साथ इनकी कई सारी फोटोज हैं। अब बड़े लोगों के साथ फोटोज हैं तो जिम्मेदारी भी बड़ी होनी चाहिए थी। प्रोपेगेंडा मास्टर लोगों ने स्टेशन मास्टर एसबी मोहंते को मोहम्मद शरीफ अहमद बना दिया और बता दिया कि मोहम्मद शरीफ अहमद गायब हो गए हैं। अरे इनको छोड़िए, पूरी टूल किट रेल हादसे का जिम्मेदार एक मुसलमान काल्पनिक मोहम्मद शरीफ अहमद को ठहरा रही है। अपने आप को मानवेंद्र सिंह कहने वाला ये लिखता है कि सुना है जांच के आदेश के बाद शरीफ नाम का स्टेशन मास्टर गायब हो गया है। इस कौम के साथ यही समस्या है। कमलेश मिश्रा, मैथिल ब्राह्मण नाम का ये आदमी भी स्टेशन मास्टर को मोहम्मद शरीफ बताता है।
यार
श्री राम सनातनी, ये भी एक हिंदू स्टेशन मास्टर को मुसलमान बता देता है, ये भी यही बताता है। और इन जैसे हजारों आईटी सेल वाले स्टेशन मास्टर को मुसलमान बता बता करके बता बता करके प्रोजेक्ट करते हैं और आपके दिमाग के साथ खेलते हैं।
बहुत नीचे गिर चुके हैं ये लोग,
आईटी सेल किसकी है? बीजेपी की। और बीजेपी किसकी है? किसके आदेश पर हिंदू स्टेशन मास्टर को मुसलमान बनाकर उसे बलि का बकरा बना दिया गया? आप जानते हैं, आपको तो सब पता है। आप देखिए कि कितनी घटिया और गंदी मानसिकता है कि अपनी गलती एक मुसलमान के गले डालकर अपने पाप धो लो। ये पूरी लॉबी दो ही लोगों की बलि का बकरा बनाती है, या तो मुसलमान या फिर नेहरू को। ट्रेन हादसे में मुसलमान को बदनाम करने की पूरी साजिश रची गई दोस्तों। जिस जगह पर ट्रेन हादसा हुआ वहां पर एक मस्जिद दिखाई गई और दिन शुक्रवार का बताया गया। कहा गया कि बगल में मस्जिद है, नमाज पढ़ने वालों ने साजिश रच दी। सोचिए दोस्तों, जब पता लगाया गया तब ये पता चला कि जिसे मस्जिद कहा जा रहा है, अरे वो तो भगवान कृष्ण का मंदिर है। आप सोचिए किस हद तक इस देश की जनता के दिमाग से खेला जा रहा है और नफरत का इंजेक्शन भरा जा रहा है।
out of control they are. Exactly.
ट्रेन हादसे में भी हिंदू मुसलमान खोज लिया। दोस्तों, जिस ट्रेन हादसे का जिम्मेदार देश की जनता मोदी और रेल मंत्री को बता रही है, उसका जिम्मेदार मुसलमानों को ठहरा दिया गया।
जब इस झूठ से पर्दा उठना शुरू हुआ ना, तो आईटी सेल अपनी ट्वीट डिलीट करके भागने लगी। दोस्तों, इस रेल हादसे की जांच के लिए सीबीआई को लगा दिया गया। अब सीबीआई जांच करके बताएगी कि हादसा हुआ कैसे, लेकिन सीबीआई को इस बात की भी जांच करनी चाहिए कि रेल मंत्री ने टेक्निकल विभाग में लोगों की आखिर भर्ती समय से क्यों नहीं की, क्यों सीएजी की रिपोर्ट के बाद भी पटरियां बदली नहीं गई। नहीं करेगी, आप मेरी बात ये लिख कर रख लीजिए। ये जांचें नाकामियां छिपाने का एक बहाना भर होती हैं बस। जांच के नाम पर ये सफेद पोश लोग सिर्फ जिम्मेदारी से भागते हैं और कुछ नहीं। दोस्तों, आज आपको जानना चाहिए कि इससे पहले जब 2016 में कानपुर में ट्रेन हादसा हुआ था, एक सौ बावन लोगों की जानें चली गई थी। कहा गया कि इसमें आतंकी साजिश हो सकती है। रेल मंत्रालय ने गृह मंत्री राजनाथ सिंह को एक पत्र लिखा। रेल मंत्रालय ने मामले की जांच एनआईए से करवाई, लेकिन एनआईए को ऐसे कोई सबूत नहीं मिले जिससे ट्रेन दुर्घटना को आतंकी साजिश बताया जा सकता है। अब कहां गई वो रिपोर्ट, किसी को पता नहीं। फिर 2017 में कुनेरू रेल हादसा हुआ। इस ट्रेन हादसे में 40 लोगों की मौतें हो गई। हादसे में गृह मंत्रालय की तरफ से माओवादियों की साजिश होने की बात कही गई थी, जिसके बाद मामले की जांच एनआईए को सौंपी गई। एनआईए ने यूएपीए के तहत मामला भी दर्ज कर दिया था, लेकिन अभी तक एनआईए ने इस मामले पर किसी भी तरह की कोई भी चार्जशीट दायर नहीं करी है। दोस्तों, 2017 से 23 हो गया, कहां गई वो जांच, कहां गए माओवादी? दोस्तों, जांच के नाम पर सरकारें अपनी जिम्मेदारी से भागती। ये रेल हादसा क्यों हुआ कि इतनी बारीक बात है कि कोई पता ही नहीं लगा पा रहा है कि सीबीआई जांच करेगी। इतनी बड़ी कॉन्स्पिरेसी है, इतनी बड़ी साजिश है कि अब सीबीआई 2-4 साल में जांच करेगी तब बताएगी। दोस्तों, जांच जिम्मेदारी से बचने का ना सबसे आसान तरीका हो क्या है, होशियार रहिए, क्योंकि आईटी सेल नाम का दीमक हिंदू मुसलमान नाम के औजार से इंसानियत को बेपटरी कर रहा है और लोगों के दिमाग दुर्घटनाग्रस्त कर रहा है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
ओ गॉड। और कितने मासूमों को अपनी जान की कुर्बानी देनी पड़ेगी इस दहशतगर्द सरकार के तहत। सोच करके भी रूह कांपती है कि वो परिवार जो हमारे ही जैसे थे, किसी का बाप चला गया, किसी का बेटा, किसी की माँ तो किसी की बहन, और इसका जिम्मेदार कौन है पूरी दुनिया जानती है, पर उनके खिलाफ कोई कार्यवाही नहीं होगी क्योंकि आखिरकार वो तो बड़े-बड़े नेता लोग हैं। डिक्टेटर जो होता है ना, तानाशाह जिसको कहते हैं, वो फिलहाल हमारे देश में हो रहा है और हर एक नागरिक को ये समझने की ज़रूरत है। कौन भरपाई करेगा उस हर मासूम इंसान की जान की जो इस सरकार की कूटनीतियों के तहत रौंद दिया गया, कुचल दिया गया। ये जो आज तड़पा रहे हैं ना, कल देखना खुद ही झुलसेंगे, तड़पेंगे और इन्हें कोई मदद करने के लिए भी नहीं आएगा, क्योंकि उन्होंने मासूमों की जान छीनी है। और एक मासूम, एक भी मासूम का कत्ल मतलब पूरी इंसानियत का कत्ल। तो इन गुनहगारों को सज़ा मिलनी ही चाहिए और बेशक बेशक मिलेगी। चलिए फ़िलहाल आपसे मैं इजाज़त लेती हूँ और यही कहूँगी कि प्लीज़ प्लीज़ महफूज रहिएगा और अपना ख्याल रखिएगा दोस्त। अल्लाह हाफिज़।